नमस्कार, EXAM HAPPY BY JHARKHAND channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर aaklan pariksha 2022 के NCERT notes को लेकर के। तो आपको हम बता दें दोस्तों, आप जब एग्जाम होता है ना तो बहुत से प्रैक्टिस सेट को लेकर के पढ़ते हैं जो कि आपके लिए यहाँ पर कोई कारगर साबित नहीं होता। लेकिन आप इस नोट्स को यदि लेकर के पढ़ते हैं तो आपको समझिए कि आप 100% यहाँ पर सफलता प्राप्त कर लेते हैं। तो हम सिर्फ और सिर्फ केवल यहाँ पर NCERT का नोट्स और उसी का एमसीक्यू क्वेश्चंस लेकर के आते हैं, जहां पर आप जुड़ करके यहां पर जेटेट का हो गया, सीटेट का हो गया, साथ में aaklan pariksha का 100% सफलता प्राप्त कर सकते हैं और यहां पर देख सकते हैं। यदि दोस्तों आप लोग भी यहां पर 100% सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो इस नोट्स और इसके सारे एमसीक्यू का पीडीएफ लेने के लिए जरूर हमारे साथ जुड़ जाइएगा, जिस पर यहाँ पर आपको आज आपको हम यहाँ पर नंबर दिखा रहे हैं। देखिए ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इसी पर तुरंत कॉल करके आप जुड़ सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर मात्र दो सौ रुपये पर मंथ के कोर्स पर, यानी पर मंथ आपको यहाँ पर नोट्स दिया जाता है। पर मंथ आपका जो है यहाँ पर डेली क्लासेज आपको दी जा रही है, नोट्स दी जा रही है, पीडीएफ दिया जा रहा है, वीडियो दिया जा रहा है। तो इस नंबर पर कॉल करके आप दो सौ रुपये में जुड़ सकते हैं। आज हम आपके लिए यहाँ पर NCERT class 7 का पाठ 10 आप देखिएगा, रेगिस्तान में जीवन के लेकर के आए हुए हैं। आपको हम बता दें कि इस रेगिस्तान से यहाँ पर 2 से 3 प्रश्न आपके, चाहे सीटेट हो, चाहे aaklan pariksha हो, चाहे डेटेट हो, यहाँ पर कभी टेट एग्जाम में जरूर आते हैं। तो आप इसको पूरे नोट्स को यदि आप देख लीजिएगा तो यहाँ से 3 नंबर आपका निकल के आएगा। इसके बाद देखिए, इस नोट्स के बाद हम आपको इसका एमसीक्यू क्वेश्चन, वस्तुनिष्ठ प्रश्न भी लेकर के आएंगे, जिसमें आप जाकर के वहां पर टिकिंग करके देखिएगा कि कितना आपका सही होता है। तो पहले नोट्स को देख लेते हैं और उसके बाद जो है आपको अगले वीडियो में हम यहाँ पर एमसीक्यू यानी वस्तुनिष्ठ प्रश्न भी लेकर के आएंगे। तो चलिए देखते हैं। रेगिस्तान एक शुष्क प्रदेश है, बहुत बार पूछा गया है, बहुत बार आपको बता दें JTET, UP TET, MP TET का सब का वो प्रश्न है कि रेगिस्तान कैसा प्रदेश है, शुष्क प्रदेश, नम प्रदेश, जलवायु प्रदेश, इस तरह से 4 ऑप्शन दिए हुए थे। तो रेगिस्तान कैसा है, एक शुष्क प्रदेश है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। रेगिस्तान में सबसे अत्यधिक उच्च तापमान तथा निम्न तापमान पाया जाता है। एकदम सही बात है, रेगिस्तान में दिन के समय जो है तापमान 50 डिग्री को भी पार कर जाता है, तो सबसे उच्च तापमान हो गया। और जैसे ही आपका 10 11 12 बजे रात के बाद इसका तापमान गिरते गिरते आप देखिएगा 4 से 5 के बीच में यह 0 डिग्री सेल्सियस भी आ जाता है। तो सबसे गर्मी भी वहीं लगता है और सबसे ठंडा भी वहीं पड़ता है। ये बहुत बार पूछा गया कि कहाँ पर सबसे ज़्यादा गर्मी और सबसे ज़्यादा ठंडा होता है, वहाँ पर लिख दिया जाता है रेगिस्तान, शुष्क प्रदेश, कंटीली झाड़ियाँ, और यहाँ पर लिखा जाता है आपका मानसूनी जलवायु में कहाँ पर लगती है, तो ये जो है आपका रेगिस्तान में इसका राइट आंसर होता है। चलिए देखिए, यहाँ विरल वनस्पति पाया जाता है। पूछता है कि रेगिस्तान में किस प्रकार की वनस्पति वनस्पतियाँ पाई जाती है, सघन, विरल, शुष्क कंटीली और पाया जाता है। तो यहाँ पर कैसी पाई जाती है? विरल वनस्पतियाँ पाई जाती है। बहुत कम जगहों पर आपकी वनस्पतियाँ दिखाई पड़ती है, कहीं कहीं पर वनस्पति दिखाई पड़ती है, कहीं कहीं पर पूरे बालू का टीला के रूप में दिखाई पड़ता है। ठीक है, चलिए, यहाँ की जलवायु अत्यधिक गर्म एवं शुष्क है। आपको पूछा जाता है कि जो सहारा रेगिस्तान है, जो रेगिस्तान है, वहाँ की जलवायु कैसी होती है? तो वहाँ की जलवायु गर्म होती है और कैसी होती है? शुष्क होती है। तो गर्म और शुष्क होती है, दोनों को आपको याद रख लीजिएगा, ये सभी टेट एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं। ठीक है, अब अब यहाँ पर देखिए, यहाँ सबसे कम वर्षा होती है। ये भी पूछ दिया जाता है कि कहाँ पर सबसे कम वर्षा होती है, तो रेगिस्तान में जो होता है वहाँ पर वर्षा सबसे कम होता है। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ दिन का तापमान 50 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ जाता है। तो दिन का तापमान यहाँ पर बढ़ते बढ़ते कितना बढ़ जाता है, तो 12 एक बजे के बाद देखिएगा तो तापमान 50 डिग्री सेल्सियस से भी ऊपर चल जाता है। लेकिन यही रात का तापमान 0 डिग्री सेल्सियस भी हो जाता है। तो यहाँ पर पूछता है कि कहाँ पर दिन का तापमान जो है आपको 0 डिग्री सेल्सियस हो जाता है, तो वो आपका रेगिस्तान का होता है। और कहाँ पर 50 डिग्री सेल्सियस से भी ऊपर चल जाता है, तो वो भी आपका रेगिस्तान का ही होता है। ठीक है, चलिए आगे देखेंगे आप, यहाँ पर देखेंगे आप सहारा रेगिस्तान, सहारा रेगिस्तान। ठीक है, ये सहारा रेगिस्तान आप लोगों के लिए सभी के लिए इंपॉर्टेंट है जी। एक बार जरूर सहारा रेगिस्तान का यहाँ पर देख लीजिएगा। और इसमें केवल हम NCERT नोट्स लेकर के आए हैं, बाहर से इसमें कुछ भी नहीं जोड़े हैं, आपकी किताब का ही सारा चीज़ है, तो जरूर देख लीजिएगा। फिर इसका ऑब्जेक्टिव भी आप देख लीजिएगा। ठीक है, सहारा रेगिस्तान विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान है। बार बार एक हजार एक बारी प्रश्न आया हुआ है कि विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन है, तो वो है आपका सहारा रेगिस्तान। अब देखिए, सहारा रेगिस्तान आठ दशमलव पाँच चार लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। ठीक है, सहारा रेगिस्तान कितने क्षेत्र में फैला हुआ है? आठ दशमलव पाँच चार लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। अब देखिएगा, भारत का क्षेत्रफल तीन दशमलव दो लाख वर्ग किलोमीटर। अब देखिए, भारत का क्षेत्रफल तीन दशमलव दो और सहारा रेगिस्तान कितना? आठ दशमलव पाँच चार लाख। अब बताइए, पाँच दशमलव यहाँ पर तीन पाँच चार ज़्यादा हो गया, तो ये सिर्फ एक ही देशों से नहीं घिरी होगी। ठीक है, ये बहुत से देशों से घिरी होगी, तब जाकर के इसका क्षेत्रफल कितना है? आठ दशमलव पाँच चार। भारत का केवल कितना है? तीन दशमलव दो लाख। तो भारत का क्षेत्रफल तीन दशमलव दो लाख वर्ग किलोमीटर है, लेकिन सहारा, सहारा रेगिस्तान का आठ दशमलव पाँच चार है। ठीक है, चलिए, सहारा रेगिस्तान ग्यारह देशों से घिरा हुआ है। बहुत बार आया हो कि सहारा रेगिस्तान जो है कितने देशों से घिरा हुआ है, तो सहारा रेगिस्तान आपको कितने देशों से घिरा हुआ है? ग्यारह देशों से घिरा हुआ है। इसका नाम भी हम आपको इसके पीछे दे दिए हैं। फिलहाल अभी यहाँ पर NCERT से जो था वो हमने आपको निकाल के दिया है कि सहारा रेगिस्तान कितने देशों से घिरा है, तो ग्यारह देशों से घिरा हुआ है।
देखिए ये भी पूछा गया था कि सहारा रेगिस्तान में किस प्रकार की वनस्पतियां पाई जाती है, तो कैक्टस। जितना भी देखिए यहाँ पर जितना कंटीली झाड़ियाँ होती है, कंटीली झाड़ियाँ वाली जितनी चीज़ें होती है वो लगभग यहाँ पर आपका रेगिस्तान में उगता है, ठीक है, कंटीली। तो कैक्टस उसी तरह का है, खजूर भी उसी तरह का है, और यहाँ पर एक है एकेसिया, ठीक है। तो पूछा गया है कि सहारा रेगिस्तान में क्या पाया जाता है, तो वहाँ दे देगा कैक्टस, आम, केला, नीम, इस तरह से दे देगा, तो आपको कैक्टस मारना है, ठीक है। या खजूर देगा तो खजूर टिकिंग करना है, या एकेसिया देगा तो एकेसिया टिकिंग करके आना है आपको। अगला, सहारा रेगिस्तान में इस कौन कौन जंतु पाए जाते हैं? ऊँट पाए जाते हैं जी, सियार पाए जाते हैं जी, लोमड़ी पाए जाते हैं, बिच्छू पाए जाते हैं, सांप पाए जाते हैं, छिपकली यहाँ के प्रमुख जीव जंतु है, ठीक है। एकदम देख लीजिएगा सहारा रेगिस्तान में तो सब सबसे अधिक बार देखा है ऊँट, कि ऊँट किस रेगिस्तान में पाया जाता है, तो ये सहारा रेगिस्तान में पाया जाता है, ठीक है। चलिए एक और है, सहारा रेगिस्तान एक गर्म रेगिस्तान, ये बार बार आया हुआ है। ये सहारा रेगिस्तान कैसा रेगिस्तान है? गर्म रेगिस्तान है, ठंडा रेगिस्तान है, नम रेगिस्तान है, या इनमें से कोई नहीं? तो सहारा जो है आपका गर्म रेगिस्तान है। अगला देखिएगा, सहारा रेगिस्तान जो है ग्यारह देशों से घिरा हुआ है, जिसका नाम हमने यहाँ पर दे दिया है। ऐसे देखिए सब प्रश्न आए हुए नहीं है, लेकिन आप देख लीजिएगा, शायद कभी पूछ दे। अल्जीरिया, चाड, मिस्र, Libya, Mali, Mauritania, Morocco, Niger, Sudan, Tunisia एवं पश्चिमी सहारा से ये ग्यारह देश का नाम आपको हमने दिया जो ग्यारह देशों से घिरे हुए हैं। यह उत्तरी अफ्रीका का बहुत, यह सबसे ज़्यादा कहाँ फैला हुआ है? तो उत्तरी अफ्रीका के बहुत बड़े भूभाग पर सहारा रेगिस्तान फैला हुआ है, ठीक है। चलिए सहारा रेगिस्तान का आपने देख लिया, जो इंपॉर्टेंट था आपको दिखा दिए हम। अब देख लीजिएगा लद्दाख रेगिस्तान, यहाँ से भी एक प्रश्न आपका निकल के आता है। तो लद्दाख कैसा रेगिस्तान है जी? देखिए ठंडा। सहारा कैसा है? गर्म। सहारा कैसा रेगिस्तान है? गर्म। लेकिन लद्दाख कैसा है? ठंडा रेगिस्तान है। तो यही चीज पूछा जाता है कि सहारा जो है कैसा रेगिस्तान है, गर्म है, ठंडा है, क्या है? तो लद्दाख एक ठंडा रेगिस्तान है। अब देखिएगा लद्दाख का अर्थ पर्वतीय धारा का देश है, मतलब पर्वतीय धारा का मतलब ये बहुत से पर्वतों को, छोटे छोटे पर्वतों को आपस में क्या करते हैं, जोड़ते हैं, जिसके बीच से क्या होती है, नदियां बहती है, तो उसको हम लोग दर्रा कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? दर्रा। उसको पार करके हम दूसरे जब पहाड़ों पर भी हम जा सकते हैं, इसलिए ये पर्वतीय धारा का दूसरे पर्वतों पर हम लोग जा सकते हैं। देखिए लद्दाख की ऊंचाई जो है, लद्दाख की ऊंचाई जो है तीन हज़ार मीटर से लेकर आठ हज़ार मीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है। देखिए सबसे ऊंचा है, सबसे ऊंचा है, ठीक है। आगे देखिएगा, पृथ्वी के सबसे ठंडा स्थानों में से एक द्रास है जो लद्दाख में स्थित है। पृथ्वी का सबसे ठंडे स्थानों में कौन है? एक यहाँ पर द्रास है, ये भी कहाँ है? लद्दाख में स्थित है। तो लद्दाख का बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
लद्दाख में अधिकांश लोग या तो मुसलमान हैं या लोग बौद्ध हैं, ठीक है। लद्दाख में अधिकतर लोग कौन होते हैं? तो लद्दाख में अधिकतर लोग मुसलमान पाए जाते हैं या बौद्ध लोग पाए जाते हैं, ठीक है। लद्दाख में अधिकतर लोग मुसलमान हैं या बौद्ध हैं। अब देखिएगा राष्ट्रीय राजमार्ग वन ए, राष्ट्रीय राजमार्ग वन ए लेह को कश्मीर घाटी तक जोड़ता है। एकदम याद रखिएगा कि लेह को कश्मीर से कौन जोड़ता है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग वन ए, वन ए जो है आपको क्या करता है? तो कश्मीर की घाटी तक जोड़ता है, लेह को कश्मीर तक जोड़ता है। अगला है मनाली लेह राजमार्ग केवल जुलाई से सितंबर के बीच में खुलता है। यह भी प्रश्न आया हुआ था कि मनाली और लेह राजमार्ग जो है किस मौसम में खुलते हैं, किस महीना में खुलते हैं ये राजमार्ग, ये हाईवे जो है किस पर महीने में खुलते हैं? तो ये जुलाई से लेकर के सितंबर महीने तक खुलता है और उसके बाद इस राजमार्ग को बंद कर दिया जाता है, ठीक है। और यहाँ का मुख्य क्रियाकलाप क्या है? पर्यटन है, यानी लद्दाख का जो रेगिस्तान है उसका मुख्य क्रियाकलाप क्या है? पर्यटन से ही वहाँ पर कमाई लोगों की होती है, लोग पर्यटन से ही कमाते हैं, तो उनका पेशा जो है पर्यटन है, पर्यटक लोग बहुत ज़्यादा आते हैं और उसी से उनकी इनकम होती है। अगला है लद्दाख की राजधानी लेह है। बहुत बार आया हुआ है कि लद्दाख की राजधानी कहाँ है? लेह है। लद्दाख को खा पा चान भी कहते हैं, जिसका अर्थ होता है हिमभूमि, यानी लद्दाख को क्या नाम से जाना जाता है? खा पा और चांद के नाम से भी जाना जाता है, जिसका अर्थ होता है हिमभूमि, यानी बर्फ का टुकड़ा, यानी वहाँ बर्फ हमेशा ढके हुए रहते हैं। अगला है जोहान्सबर्ग को विश्व की स्वर्ण राजधानी भी कहा जाता है। देखिए जी, NCERT बुक्स में जितना आए हैं उसी से आपके सारे प्रश्न आएंगे, इसलिए जरूर उन्हीं सारे इंपॉर्टेंट प्रश्नों को देख लीजिएगा, नहीं तो प्रैक्टिस सेट में बहुत कुछ दिए हुए हैं जो आप देखते रह जाइएगा और कुछ उससे भिड़ने वाला नहीं है। जोहान्सबर्ग को विश्व की स्वर्ण राजधानी भी कहा जाता है। जोहान्सबर्ग जो दक्षिण अफ्रीका में है, इसको विश्व की स्वर्ण राजधानी भी कहा जाता है। आगे आप देखेंगे यहाँ पर अगला है आपका दक्षिण अफ्रीका का किम्बरले खान हीरे की खान के लिए प्रसिद्ध है। दक्षिण अफ्रीका का किम्बरले खान जो है किस लिए प्रसिद्ध है? हीरे की खान के लिए प्रसिद्ध है। तो दोस्तों इस तरह से आपको NCERT से जुड़े सारे नोट्स, पीडीएफ और यहाँ पर जेटेट या सीटेट या आपको aaklan pariksha में 100% सफलता पाना है तो आप हमारे चैनल के साथ अवश्य जुड़ जाइएगा। और सारा नोट्स, पीडीएफ और वीडियो यदि आपके व्हाट्सएप पर चाहिए जहां पर आप देख करके तैयारी कर सकें तो सिर्फ और सिर्फ दो सौ रुपये मंथली कोर्स दे करके हम हमसे जुड़ सकते हैं, जिससे सारी सुविधाएं आपको मिलती रहेगी। वीडियो के अंत तक जुड़े रहें, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।